ITI मंडी में शनिवार को कैंपस इंटर्व्यू का आयोजन किया गया जिसमें नेर्चोक की कमपनी ने ITI पासाउट युवाओं को रोजगार प्रदान किया राच किये और द्योग एक प्रशिक्षन संस्थान मंडी के प्लेस्मेंट अधिकारी प्रवीन धीमान ने जानकारी देते हुए बताया की गुटक की इंडियू प्रीफेर प्राइवेट लिमिटेड गुटक जिला मंडी जोकी फैब्रिकेटिग घर तथा इंटीरियर डिजाइनिंग संबंधित कार्य करती है द्वारा कैंपस साक्षातकार का आयोजन किया जा रहा है उन्होंने कहा कि ITI कर चुके अभ्यर्थियों को जिला मंडी में ही नौकरी करने का सुनेहरा अफसर कंपणी द्वारा उपलब्द करवाया जा रहा है जिसमें वेल्डर, कारपेंटर तथा फिटर के पदू हेतू कैंपस साक्षातकार लिये जा रहे है उन्होंने कहा कि कंपणी द्वारा चैनित अभ्यर्थियों को प्रतिमाह 9,000 रुपे वेतन तथा खाना वयात्रा भत्ता यदी मंडी के बाहर जाना पढ़ता है तो कंपणी द्वारा दिया जाएगा इसके साथ 6 महीने के बाद दोबारा कंपणी द्वारा आपका साक्षातकार लिया जाएगा उन्होंने कहा कि चयनित अभ्यार्थियों का पिछले 6 महीनों में व्यवाहार तथा कार्य सराहनिय पाया जाता है तो कम्पनी द्वारा उन अभ्यार्थियों को नियमित कर दिया जाएगा आपको बता दे कि कम्पनी Medium and Small Enterprises भारत सरकार द्वारा भी पंजीकृत है अज हमारे यहां पर यहां की एक लोकल कम्पनी है जो इंडियू प्रिफ है प्राइवेट लिम्टिड जो की एक हैवरिकेशन और कॉंस्ट्रक्शन बर्ग का काम करती है वो यहां पर आज केंपस इंटर्व्यू लेने आई है तो उनको उनकी जो रिकॉर्मेंट है आज बैल्डर ट्रेड और फिटर ट्रेड और कार्बेंटर ट्रेड की रिकॉर्मेंट है जिसमें सबसे वड़ी खास बात ही है कि यह company यहीं मंडी की है और local है और यह company यहाँ से जो भी trainees यहाँ से place होते हैं उनको 9000 पर salary देगी है परवंत इसके साथ ही अगर 6 मिने तक जो हमारे बच्चे का काम अच्छा रहता है तो उसके बाद दुआरा से अपने उस local जो दुआ पेंटर ट्रेड के तीन और फिटर ट्रेड के दो बच्चे लेके जा रहे हैं और इनका जो construction work का जो काम है जैसे बहुत सारी बिल्डिंग्स आजकल जो है वो चैनल के उपर बन रही है और बहुत जादा लोग जो इसको प्रेफर कर रहे हैं जो कि भुकंप रोधित भी है और लाइट बेट रहती है और काफी कम कॉस्ट में बिल्डिंग्स बनती है और काफी ज्यादा जो है structure ऐसे गवर्मेंट में भी बन रहे हैं तो इनका मुसली जो काम यहां हिमाचल में भी है यहां पर मंडी से यहां पर हमारे आज यहां पर कैंपस प्लेस्मेंट के लिए ठारे न का पूरे हमाचल में इसका काम चल रहा है और पूरे हमाचल के लिए ही बच्चों को यह प्लेस करते हैं तो अभी आने वखत में हो सकता है कि इनकी requirement इससे भी ज़्यादा और रहेगी और हम साथ में चा रहे हैं कि इनको जो हम apprenticeship portal के उपर भी register कर ने जा रहे है ताक मंदी से बयूरो प्रमोख रूपलाल कॉंडल की रिपोर्ट